गुड मॉर्निंग क्लास फिफ्ट स्टुडेंट्स, मैसेल्फ जारिश्वर्यादो, यूर कम्प्यूटर टीचर, टुड़े आम टीचिंग यू चैप्टर टू, डेटा स्टोरेज मीडिया, बचो आज आपको आपकी बुक का चैप्टर टू पढ़ाया जाएगा, जिसका टाइटल है डेटा स्टोरेज मीडिया, डेटा स्टोरेज क्या है, कम्प्यूटर ऐसा कि आप जानते हैं कि कम्प्यूटर में स्टोरेज करने की भी कैपिसिटी होती है, तो आज हम उन सारे चीज़ों पर डिसकस करेंगे, उन पार्ट्स पर जो कम्प्यूटर में स्टोरेज करने में काम आते हैं, या जो उसको सहीयोग करते हैं, जितनी भी इंफोर्मेशन और डेटा हम कम्प्यूटर को देते हैं, वो एक नमबर की रूप में कम्प्यूटर में स्टोर होती है, कम्प्यूटर की वल दो यूनिट को यूज़ करता है, जिसमें से एक है जीरो, दूसरी है वन, अबिट, शॉर्ट और बाइनरी डिजिट, बाइनरी डिजिट का शॉर्ट फॉर्म है, इस जिसमालेस्ट यूनिट ऑफ डेटा इन अ कम्प्यूटर, कम्प्यूटर की सबसे छोटी डिजिट, सबसे छोटा यूनिट, जिसको हम बिट बोलते हैं, वो होता है, अब इट हैसा सिंगल बाइनरी वैल्यू, आइधर जीरो और वन, बिट में एक सिंगल बाइनरी वैल्यू होती है, या तो जीरो होता है, या वन होता है, अल्दो, कम्प्यूटर यूजूली प्रोवाइड इंस्ट्रक्शन, या या बिट एक से ज़्यादा हो जाती है, तो ये कहलाती है, बाइट्स, in most computer system, there are 8 bits in a byte, बहुत सारे computer system में 8 bit मिल करके, एक byte बनाते है, the value of a bit is usually stored as either above or below as the designated level, electrical charge in a single character within a memory device, computer में, जैसे कि हमारे घरों में एक अल्मारी है, जिसमें हम कपड़े को store करते हैं, ऐसे ही computer का system है, उस computer हमारी language चाहिए, उसको हिंदी में type करके store करना चाहिए, या English में, वो हमारी language को नहीं समझता, computer के वल binary language को समझता है, जो 0 और 1, दो ही digit यह जानता है, और इसका सबसे चोटा जो storage data है, जो सबसे चोटी unit है, वो होती है bits, और 8 bits equal to 1 bytes, half of bytes, 4 bits, 4 bits is called a nimble, इस में से, byte का half, या इस 4 bits मिल करके, एक nimble बनाती है, In some systems, the term octal is used for 8 bits, unit instead of byte, In many systems, 4 8 bits bytes और octals from a bit word, कुछ system में 8 bit unit का use किया जाता है, एक byte के लिए, Instruction length are sometimes expressed as full word, 32 bits in length, और half word, 16 bits in length, In telecommunication, the bit rate is the number of bits that are transmitted in a give time period, usually a second, we can explain it by this way, 1 bit, the value of 0 or 1, 8 bits, equal to 1 byte, 1024 bytes, equal to 1 kilobyte, 1024 kilobyte, equal to 1 megabyte, 1024 MB, equal to 1 GB, 1024 GB, 1024 GB, equal to 1 TB, 1024 TB, equal to 1 PB, 1024 PB, equal to 1 EXABYTE, 1024 EB, equal to 1 ZB, ZETABYTE, and 1024 ZETABYTE, equal to 1 YOTABYTE, बच्चों जैसा कि हम जानते हैं कि हम आज क्रेट में mobile यूज कर रहे हैं, और normally हम आप जो data यूज करते हैं, जो 1 ZB या 1.5 ZB का होता है, वो वही है जिससे कि हम अपना हमारा जो mobile है, जो हम इसको, जिसमें हम data यूज करते हैं, जो net यूज करते हैं, वो उसी bit पर वो counting करता है, नॉर्मली हम आज की रेट में 1 GB, 1 GB equal to 1024 MB, हमारी कुछ files 32 MB की होती हैं, कुछ उसे ज़्यादा की होती हैं, तो इस तरीके से हम जो ये size है, जो ये bit और values हैं, ये हमारे computer में हम जो भी उसको instruction दे रहे हैं, या ले रहे हैं, उसके size पर depend करती है, Silicon chips, an electronic circuit carrying bits and stored on chips, एक electronic circuit जो की इस bits को carry करती है, और store करती है एक chip के उपर, इस chips are tiny piece of material card, silicon, ये जिस material के बनी होती है, वो होता है, silicon, each chip is covered with lacks of circuit, एक-एक chips, लाखों circuit से covered होती है, all the chips in the computer are mounted on board, और ये सारी चीजे, ये सारी chips एक board पर, board पर रखी जाती है, या उस पर fix की जाती है, और उस board का नाम होता है, printed circuit, board, PCBs, और, और डाटर बोर्ड्स, इस डाटर बोर्ड्स आर अटेच्ट तु दा मदर बोर्ड, ये मदर बोर्ड से अटेच होती है, IAM computer के structure को समझते हैं, computer, computer की memory होती है, primary memory और secondary memory, primary memory जो की computer में inbuilt होती है, RAM और ROM के रूप में, और secondary memory जो hard disk, CD, DVD, pen drive, जो हम इसको external memory भी बोलते हैं, जिसको हम बाहर से यूज़ करते हैं, ये सब वो होती है, primary memory, primary storage, also known as main storage or memory, primary storage को हम main storage के नाम से भी चानते हैं, this is the area in a computer, which data is stored for quick access by the computer's processor, एक computer का ऐसी, computer में एक ऐसी जगा होती है, RAM, जहां पर हमारा जो computer को हम जो भी instructions देते हैं, जो भी data देते हैं, वो यहां पर कुछ देर के लिए, processor के दवारा यहां पर रखा जाता है, the term random access memory, RAM, and read-only memory, ROM, are often used as synonyms of primary or main storage, जो वर्ड है RAM and ROM, यह main storage के लिए अक्सर इसका use किया जाता है, primary memory is computer memory that is accessed directly the CPU, it stores data or instruction currently using, using, currently using, by the computer, by the computer, तो बच्चों यह आपका इस chapter का जिसका नाम है data storage media, इस chapter का first part था, इसमें हमने जाना कि computer कैसे चीजों को अपने अंदर store करता है, उसका store करने का तरीका क्या है, bits क्या है, bytes क्या है, आईए एक नज़र डालते हैं इस शौर्ट फॉर्म्स पर, 1 किलो बाइट इक्वल टू 1 केवी, 1 केवी का साइज आप समझ सकते हैं रैसे कि हमने एक दो एक शब्द भी लिखा अगर, तो वो 1 केवी या 1 केवी से जादा का होगा, 1MB, 1GB एकल टो 1MB, 1GB एकल टो 1GB, 1TB, 1TB एकल टो 1PB, 1 exabyte equal to 1 xb and 1 zeta byte equal to 1 zb and 1 utabyte equal to 1 yb आप में से मुझे कौन बताएगा कि एक जो हम dvd पर फिल्म देखते हैं या अपने कम्प्यूटर में वो कितने mb की एक movie लगभग कितने mb की होती है ये मुझे आप answer box whatsapp पे send करेंगे जिसको भी जानकारी होगी तो बच्चो आपने यहाँ पर देखा data storage media bits and bytes silicon chips primary memory and secondary memory के बारे में ये chapter इसी subject के बारे में लिया गया है और इसमें इस बार में डिटेल्ड किया गया है कि computer हमसे जो information लेता है वो अपने अंदर किस formula पर या उसका storage का capacity क्या है इस पर वो depend करता है computer की memory का जो structure है वो है primary memory जो computer में inbuilt होती है RAM और ROM के रूप में computer की secondary memory जो हम बाहर से उसको enlarge करते हैं जैसे कि hard disk, cd, dvd, pen drive वगेरा में हम इसकी computer की memory को जड़ा बढ़ा सकते हैं तो दोश्तों ये बच्चों ये हमारे chapter का first part था second part हम लोग next video में discuss करेंगे तिल दन ओके गुडबाय थैंक यू